हालो एब्रीवान वल्कम बैक तो माई स्यानल संगीता ब्यूटी वर्ड कैसे हैं आप सब तो आप मेरी क्लाइंट के यह देख सकते हूं बहुत ही अच्छे खासे लॉंग है बट सामने का लुक देखे काफी ज़्यादा सिंपल बहुत ही फ्लैट लुक देख रहा है तो ऐसे में बिना लेंथ शॉट के आप कैसे कटिंग करें फेस लुक को कैसे चेंज करें आपको सारी चीजे आज की वीडियो में मैं स्टेप बैस्टेप दिखाने वाली करके इनके बालों में कोई भी कटिंग नहीं है पूरे हैर सिंपल है तो स्टार्टिंग हमें फ्रंट से करनी है तो कान के जेश्ट सामने से हेर को निकालना है तो दोनों तरब से equal parting कर लेंगे और length आप देख सकते हैं सामने जब मैं हेर को लेके आ रहें तो काफी अच्छे long hair है इनके बट thickness medium है तो ऐसे में ही क्या करना है कि थोड़े hair ही हम सामने की तरब cut करेंगे वरना ज्यादा hair अगर हम cut कर देंगे तो पीछे के लिए hair कम हो जाएगा तो face look को change करने के लिए front layer cut करना बहुत ज़रूरी है तो मैं अभी camera को थोड़ा सा zoom कर रही हूं ताकि आपको proper अच्छे से समद में आ सके तो ear to ear section divide करने के बाद में hair को सामने की तरब अच्छे से comb करते वे लेके आना है और हम अब बीचो बीच से start करेंगे nose area हमारे front का center होता है तो आप देख पा रहे होंगे कि बीचो बीच से hair को मैं ले रही हूं और इसको जो है मैं चिन से थोड़ा नीचे लागके cut करूँगी यह देखे इस टाइप से बराबर cut कर देना है और जो side वाले hair है उनको हम guide line के साथ में mix करते वे बराबर cut कर देंगे तो इससे क्या होगा कि अगर यह पने hair में puff बनाना चाहें या open रखना चाहें सभी तरीके से अच्छा लगेगा और साती साथ volume कम हो जाने की वज़े से सामने थोड़ा सा bounce भी लगेगा hair पे क्योंकि hair में बहुत ज़दा weight हो जाने की वज़े से और एकदम flat comb करने की वज़े से hair बहुत ज़दा आपको चिपका चिपका सा दिखता है अब इससे क्या करेंगे half on half divide करेंगे उसके बाद में इसको हम थोड़ा थोड़ा सा ऐसा trim कर देंगे यह देखे तो देखे सबसे पहले तो हमें client से पूछना होता है कि उनको कैसा cut करवाना है जैसे कि अगर इनको steps cut लेना होता तो मैं इसमें shag cutting या layer steps वगरा mix करके करती तो बहुत अच्छा लुकाता बट इनको simple cut चाहिए था तो simple इनके बोलने के इसाब से simple ही चाहिए था बट मैंने इसमें थोड़ा सा जो है अच्छा cut करके दिया हुआ है ताकि यह अगर clutch करें पोनी बनाए या सामने की तरफ भी रखे तो यह बहुत सुंदर दिखेगा तो अब हम क्या करेंगे हैर को half and half divide करेंगे और comb करते हुए ऐसा सामने की तरफ लेके आना है और इसमें हम जो है one stroke layer cut करेंगे तो पूरे बालों को ऐसा सामने लाएंगे comb करते हुए तो simple cut करके भी आप बहुत सुंदर लुक दे सकते हैं पर उसे थोड़ा सा different cut करें जैसे मैं चाती है तो इसे सिब बराबर करती है लेकिन मैं इसमें एक one stroke layer cut करेंगे हूँ दोनों तरफ एक ही जैसे कर लेना है तो इतने से क्या होगा कि अगर ये अपने बालों को सामने में रखती है तो उसमें पूरा steps का जो layer वाला लुक है वो बहुत अच्छे से दीखेगा तो यहां पर side में खड़े होना है और पूरे बालों को एक ही साथ में hold कर लेना है मैं grip की हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा कि hair की thickness उतनी जादा नहीं है medium ही hair है बट length बहुत अच्छी है बालों की अब उसके बाद में हम क्या करेंगे hair को पीछे की तरफ लेके चलेंगे और हम back side से hair को थोड़ा थोड़ा सा नीचे नीचे से trim कर देंगे तो देखे लेंथ इनकी पूरी की पूरी बची हुई है और पीछे से एक अच्छा सा शेप भी आ जाएगा यह देखे तो जब भी आप पतले बालों पे back side से यू कट करते हैं तो उसको जादा deep में नहीं करेंगे light रखेंगे बस आपको हलका सा गोलाई से trim करना रहेगा क्योंकि अगर आप उसको डीप में कट करोगे ना तो हैर की जो थिकने से नीचे से वो कम लगेगी मतलब है पतला दिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा इसके लिए आप उसको हलका सा राउंड शेप में रखेंगे ना तो उसमें बल्की आपको गहना लुग देखने के मिलेगा तो बीच से बराबर और साइट से थोड़ा-थोड़ा सा कट कर देना है तो इस चीज को आप लोग अच्छे से समझ लिजेगा हैर की क्वालिटी के हिसाब से हमेशा आप लोग क करें बहुत अच्छा लगेगा लेकिन वहीं पर अगर हैर की क्वालिटी पतली है और अप अग्दम डीप में कट करोगे तो हैर अच्छा लगने के बजाए और भी ज्यादा बेकार दिखेगा तो यहां पर हैर कट इन कट डन हो चुका है उसके बाद में मैं हाफ हाफ है और विंटर टाइम है तो यह जो है गिले होने की वज़े से ठंड भी लग सकती है तो दोनों काम एक साथ में हो जाएंगे तो बस थोड़ा-थोड़ा सा ही मुझे शेट कर देना है यह दोनों साइड में एक ही जैसे कंप्लेट कर लेना है आई होब कि आपको समझ में आ गया होगा कि लॉंग हेर पे बिना लेंथ शॉट किये बिना स्टेप्स कटिंग के आप कौन सी कटिंग करके दें जिससे की लुक भी अच्छा आजाए और हेर भी जो लेंथ है वो भी अच्छे से मेंटेन रहे है तो यह जो सामने से मैंने इ तो यह दूनों साइट से देखे मैं आपको दिखा देती हूं तो यह डन हो चुका है और फ्रेंट से शॉट अगर आप कटिंग करते हैं थोड़ा सा तो जैसे कि आप बनाते हैं तो वह स्टे करेगा बहुत लंबे हेर पे आप बनाते हैं फिर पीछे से पोनी बना लेते है पफ जो होता है ना थोड़ी ही देर में फ्लैक हो जाता है साँ पिछे की तरफ में भीचन जाताह। अच्छे टक करें पिन लगा के तब वो इस्टे करेगा बट शॉट हेयर होने की वज़े से आप अगर उसमें दो क्लिप भी लगा लेते हैं तो आराम से वो टिकेगा जब तक आप उसको ओपन नहीं कर तो कटिंग होने के पहले भी आप लोगोंने इनका फेस लुक देखा है और अभी कटिंग हो जाने के बाद आप चेंजेस खुद देख सकते हैं तो सिंपल तरीके से कट करके भी आप बहुत अच्छा लुक ग्रेट कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग प्लीज धेर सारा लाइक जरूर कीजेगा कमेंट करके बताना कि आप सब अगर आप लोग बहुत अच्छे से कटिंग सीखना चाते हैं तो कटिंग के सासत आपको क्वालिटी पे ध्यान देना है जब भी क्लाइंट आते हैं वो बोल तो देते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे करना है लेकिन आप उनकी हेर क्वालिटी देखें थिकनेस देखें उसके बाद आप डिसाइड करें कि कौन सा कटिंग करके आपको उनके बालों पे देना है जिससे की एक अच्छा लुक निकल के आए जैसे कि इनका कटिंग मैंने सिंपल तरीके से ही किया हुआ बट इनको बहुत अच्छा लगा लेंथ भी अच्छी है और लुक भी चेंज हो गया बता आना दुरूर के साल का तब तक कि लिए बाइए